If you can check on Twitter, sorry Twitter का नेम चेंज हो गया है, एक्स प्लेटफॉर्म इसका नेम हो गया है। और इस पर अगर हम लोग देखेंगे Open Mainnet काफ़ी समय से ट्रेंड कर रहा है, trending on highlights with 7048 posts per hour, क्योंकि Open Mainnet के हम लोग बहुत ज़्यादा क्लोज आ चुके हैं। और Open Mainnet एक ऐसा फेज़ है जिसमें बहुत ही ज़्यादा सिंपली हम लोग अपने सारे पाई कॉइन्स को, जितने कलेक्शन हमने यहाँ पर किया है, जितने एफर्ट्स लगाए हैं, वर्क किया है, उसके जो रिटर्न्स है Open Mainnet में यहाँ पर मिल रहे हैं। क्यों? क्योंकि Open Mainnet ही एक ऐसा फेज़ है जिसके अंदर एक्सटर्नल कनेक्टिविटी को हम लोग जनरेट कर पा रहे हैं। जैसे कोई भी एक्सचेंज ले लो जहाँ पर पाई कॉइन का लिस्टिंग होता है, मतलब बड़े से बड़े कोई भी एक्सचेंज जहाँ पर पाई कॉइन का लिस्टिंग करना ही है उनको, क्योंकि उनके पास जो यूज़र बेस है उनको अगर गेन करना है और भी ज़्यादा यूज़र बेस यहाँ पर अपने प्लेटफॉर्म के ऊपर लाना है और भी जो फंड्स है वो लाना है, तो यहाँ पर उनको ज़रूरी है पाई कॉइन को यहाँ पर लिस्ट करना है। क्योंकि इन एक्सचेंजेस के पास भी इतना यूज़र बेस नहीं, उतना यूज़र बेस सिर्फ एक प्रोजेक्ट के पास है लॉन्च होने से पहले जो है Pi. Then you can mention in comment section that Pi coin can replace gold, physical gold हो या डिजिटल गोल्ड हो, ये तो अभी डिजिटल गोल्ड की तरह ही वर्क कर रहा है, तो क्या फिजिकल गोल्ड को ये सारे Crypto करेंसी यहाँ पर रिप्लेस कर पाएंगे? क्योंकि गोल्ड एक बहुत बड़ा यहाँ पर मार्केट है गोल्ड का पूरे वर्ल्ड वाइड, और इनमें अभी डिजिटल गोल्ड जो फॉर्म किया जा रहा है, हो रहा है, ऑटोमेटिकली हो रहा है भाई, कोई यहाँ पर लगा नहीं है। मतलब हाँ, लोग यहाँ पर इसके ऊपर प्रोजेक्ट्स बहुत सारे ला रहे हैं। बिटकॉइन एक डिजिटल गोल्ड की तरह ही वर्क कर रहा है, इंटेंजिबल है कम्प्लीटली, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में स्टोर करके आप लोग इसको ईजिली अब हैंडल कर सकते हैं, राइट। तो क्या ये रिप्लेस कर रहा है गोल्ड को? आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करें, आपको क्या लगता है, आपके ओपिनियन व्यू पॉइंट्स क्या है। अगर ये आ जाएगा मार्केट के अंदर सारे जगह पे, तो क्या गोल्ड का मार्केट चला जाएगा? Then kyc के रिगार्डिंग एक पॉपअप हमारे सामने शो हो रहा है, जो मेंबर्स का kyc पेंडिंग होगा। तो ड्यूरिंग द kyc प्रोसेस आप लोग आपके वैलिडेटर्स को आपके नेम को शो कर सकते हैं, उनको वैलिडेट करने के लिए एक सही आइडेंटिटी है, सही डॉक्यूमेंट है, सही डॉक्यूमेंट के साथ इसको यहाँ पर वेरीफाई किया जा रहा है आपके नेम को। ये इंपॉर्टेंट है, अगर ये नेम वेरीफाई नहीं होता है तो आपका kyc कंप्लीट नहीं होगा। इसको सिंपली से आपको अलाउ कर लेना है, सिर्फ आपका जो नेम है यहाँ पर शो हो जाएगा उन सारे वैलिडेटर्स को जो kyc को कंप्लीट करने में हेल्प कर रहे हैं सारी पायनियर्स की। <laughs> Then one more interesting thing is that your chat request to Nicholas, जो निकोलस फाउंडर है इस प्रोजेक्ट के, इनको अभी एक मैसेज करने का के लिए, स्टेकिंग करने के लिए कॉस्ट कितना लग रहा है आप लोग देख, देख सकते हैं, fifty two thousand four hundred and twenty eight point nine one Pi. तो ये करंटली लॉक माइनिंग रिवॉर्ड्स जितना ज़्यादा यहाँ पर लॉक्ड होता है उतना ज़्यादा यहाँ पर इसका प्राइस बन रहा है। कैसे? क्योंकि सर्कुलेटिंग सप्लाई के अंदर, ये सर्कुलेटिंग सप्लाई समझ लो, इसके अंदर ये कॉइन्स भी प्लस होने वाले थे 1.7, इसमें ही प्लस हो जाते। बट जो एक खास फीचर यहाँ पर पाई कॉइन टीम ने यहाँ पर प्रोवाइड किया है वो किया है लॉकिंग पीरियड, कुछ समय के लिए लॉक करना यानी कि स्टेक कर देना और इसको कुछ समय के बाद ही यहाँ पर रिलीज़ करना। क्यों? क्योंकि ये सर्कुलेटिंग सप्लाई में नहीं रहेंगे और जितना सारा फंडिंग्स रहेगा, टोटल मार्केट कैप सर्कुलेट करेगा, वो सिर्फ इतने पाई कॉइन्स में सर्कुलेट करेगा, ये पाई कॉइन्स में नहीं करेगा। तो एक बेनिफिट अच्छा है कि यहाँ से सारे पाई कॉइन्स एक्सचेंज होते रहेंगे, ये लॉक रहेंगे, इसको कोई टच नहीं करेगा। तो ये जितने सालों तक यहाँ पर लॉक किया गया अपने सारे टीम मेंबर्स के थ्रू, उतना ज़्यादा बेनिफिट यहाँ पर उनको मिलने वाला है। लेटेस्ट ऑपरेशंस के अंदर अगर हम लोग देखेंगे तो बहुत सारे बड़े बड़े ट्रांजेक्शन्स यहाँ पर ऑलरेडी पाई ब्लॉकचेन के ऊपर कंडक्ट हो रहे हैं, क्योंकि पाई ब्लॉकचेन ये एक बेस, इसने बेस क्रिएट किया है मार्केट के अंदर। जो बेस क्रिएट किया है वो किसी भी Crypto करेंसी ने किया नहीं है। बेस कैसे क्रिएट किया है, ये कॉमन से कॉमन एक पर्सन, कोई भी एंटिटी, इंडिविजुअल एंटिटी इसको ईजिली अपने स्मार्टफोन के थ्रू कलेक्ट कर रहा है। और इसका मेन विजन, मिशन, टारगेट यही है कि इसको world wide widely used crypto currency बनाना एज अ लाइक फिएट। जैसे आईएनआर में आप लोग, हम लोग ट्रांजेक्शन करेंगे, किसी को भी फ़ोन पे, गूगल पे करेंगे रुपीज़ में, तो वैसे आप लोग सिंपली पाई कॉइन के ऐप के थ्रू क्यू आर कोड को स्कैन करके कर दो, पाई कॉइन में पेमेंट खत्म, आपने प्रोडक्ट ले लिया, बस। पाई कॉइन का वैल्यू भी इंक्रीज हो रहा है और साथ ही में एक्सचेंज भी बढ़ रहा है और ग्लोबली ट्रेड भी हो रहा है, बहुत सारी चीज़ें हैपनिंग है। Step by step harsh crypto के साथ सारे अपडेट्स आपको यहाँ पर रेगुलरली बेसिस पे मिलते रहते हैं। बेल आइकन को प्रेस करके एक्टिवेट कर लेना, क्योंकि इंपॉर्टेंट है अभी के समय पे कोई भी विड्रॉल के रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट स्टेप आता है तो आपसे मिस ना हो, क्योंकि Open Mainnet के पास हम लोग आ चुके हैं। Open Mainnet जैसे लॉन्च होता है वैसे ही सारे अपडेट्स आपको मिल जाते हैं। Recently I O U listed Pi coin की अगर हम बात करेंगे तो dollar twenty nine point zero three आज अभी भी प्राइस चल रहा है। ये प्राइस इंडिकेट करता है, हेल्प करता है सारे पायनियर्स को वर्ल्ड वाइड ट्रांजेक्शन्स को कंडक्ट करने के लिए, ट्रेड करने के लिए ग्लोबली, क्योंकि ये एक एज अ कंसेंसस वैल्यू अभी के समय पे सारे पायनियर्स के लिए वर्क कर रहा है। अगर कोई पर्सन यहाँ पर in exchange of Pi coins, goods and services का यूज़ करना चाहता है, कंजम्पशन करना चाहता है मार्केट में, तो ये वैल्यू को ईजिली कंसिडर करके आप सारे जितने भी सारे पायनियर्स हैं वर्ल्ड वाइड यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। जो मास लेवल पे ऑफलाइन इवेंट्स को कंडक्ट करके बड़े सभी यूजर्स के थ्रू इस प्राइस को डिसाइड किया गया वो है dollar three one four point one five nine. ये भी वैल्यू पॉसिबल है और अभी के समय पे, मतलब जब तक ये आईओयू के अंदर है, ये वैल्यू को हम लोग कंसिडर कर सकते हैं। बट हाँ, एज ए ट्रेड करने के लिए कोई अगर यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करना चाहेगा इस आईओयू के अंदर, तो यहाँ पर रिकमेंड किसी को भी किया नहीं जा रहा है, क्योंकि पाई कॉइन ऑलरेडी यहाँ पर जो कोर टीम है इन्होंने यहाँ पर कहा है कि ये लिस्टिंग एक ऑथराइज लिस्टिंग नहीं है, तो इससे सिर्फ यहाँ पर एजुकेशनल पर्पस बेसिस पे हमें इसको देखना है। बट इंपॉर्टेंट दोस्तों, मार्केट कैप, अभी पाई कॉइन के अंदर कितना मार्केट कैप आ रहा है उसके ऊपर इसका वैल्यू निर्भर करता है, डिपेंड करता है। अगर ग्लोबल मार्केट कैप की बात करेंगे तो ये यहाँ पर डे पर डे इंक्रीज होते जा रहा है 1.68, और अब से दो मंथ्स पहले जैसे कि हम लोग वीडियो अपलोड कर रहे थे आपके लिए, तो यहाँ पर वन टू शो हो रहा था, अभी सिक्स एट हो चुका है ऑलमोस्ट, मतलब थ्री टाइम्स फोर टाइम्स हम लोग बोल सकते हैं। वन टू अगर हम लोग देखेंगे, वन टू के बाद सिक्स एट, ये टच भी किया था वन पॉइंट सेवेंटी फाइव, इसके अबव भी जाके आया है, वन पॉइंट एट ज़ीरो के अबव भी जाके आया है, क्योंकि यहाँ पर बिटकॉइन जो है ये आउट परफॉर्म कर रहा है और बिटकॉइन के अंदर जो ई टी एफ थे वो अप्रूव हो चुके हैं। So if we check about yearly all time high this I listing का, तो 330 ऑलरेडी बन चुका है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये स्टार्टिंग में सबसे इनिशियली स्पाइक मूवमेंट आया था, लेकिन उसके बाद मार्केट जो Crypto करेंसी ओवरऑल मार्केट है ये डीप में जाने के कारण यहाँ पर प्राइसेस के अंदर आपको डंप्स देखने को मिले। मार्केट कैप अभी यहाँ पर अगर हम लोग बात करेंगे तो ये ऑलमोस्ट 1.9 मतलब अराउंड 2 बिलियन ऑलमोस्ट हो ही गया है, कंप्लीट हो गया है। इसके बहुत सारे बेनिफिट्स है सारे पायनियर्स को, ये भी ज़रूर डिस्कशन करेंगे। लेकिन यहाँ पर दोस्तों इंपॉर्टेंट है, आप लोग सर्कुलेटिंग सप्लाई में जितने कॉइन्स देख रहे हैं वो है 68 मिलियन के अराउंड, बिलियन नहीं है मिलियन। और टोटल सप्लाई की अगर हम लोग एक्चुअल सप्लाई की बात करेंगे तो 100 बिलियन का है।